बड़ी ख़वर के साथ कर रहे हैं HPSC रेंक धारकों का सम्मान समारो आज किया जाएगा थोड़े दिर बाद ये समारो जो है शुरू होगा सम्मान समारो में शामिल होंगे CM नाइप सिंग सैनी बड़ी जानकारी आपको दे रही हैं है थोड़े दिर बाद ये समान समारो शुरू होगा समारो में शामिल होंगे CM नाइप सिंग सैनी HPSC रेंगधार को का आज समान समारो होगा जिसमें की उन्हें समान दिया जाएगा बड़ी जानकारी इस वक्त की आपको दे रही हैं इससे पहले UPSC के जो अभ्यारती थे उठीन अभ्यारती उनको उनके लिए समान समारो देखे किया गया था अब HPSC जो रेंगधार को का आज समान समारो किया जाएगा थोड़ी दिर बाद ये जो समान समारो ही शुरू हो जाएगा आपको बता दे कि समान समारो में CM नाइप सिंग सैनी शामिल होंगे तो HPSC रेंगधार को का समान समारो आज किया जाएगा थोड़ी दिर बाद ये समान समारो शुरू होगा बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं हाला कि दस बज़े का समय जो है निधारित किया गया था इस समान समारो के लिए दस बच चुके हैं थोड़ी ही देर में अब ये जो समान समारो होना है हर्याना के मुखे मनफ्री नाइप सिंग सेनी इसी तरीके से UPSC के अभ्यारतियों की बात की जाए HPSC के अभ्यारतियों की बात की जाए जो भी उत्रीन होते हैं इस तरीके के रैंकधारों को हमेशा समान समारों हर्याना सरकार देती है समान करती है ऐसे में इस तरीके के समारों जो है अक्सर किये जाते है HPSC रेंकधारों का सम्मान समारों आज किया जाएगा थोड़ दिर में ये जो कारिकरम है ये शुरू हो जाएगा सम्मान समारों में शामि होंगे CM नाइप सिंग सेनी रवी काली नमन मिशेस समधाता जादा जानकारे के साथ जुड़े हैं रवी देखिए अकसर हर्याना की मुख्यमंतरी नाइप सिंग सेनी जिस तरीके से पहले UPSC के अगर बात किज़ा अभियारती की उनका भी उन्होंने समान समारों किया था और सीधे तोरकों को समान दिया गया था अब भी फिर से एक बार HPSC के जो रेंख धारके उनका समान समारों किया जाएगा सिंग भी वहाँ पर पहुंचेंगे बिल्कुर देखिए मुख्यमंतरी अपसे कुछी देर बाद समान समारों का रिकरंग में पहुंचेंगे HPSC की परिक्षा में उतीन रहे होना अब्यारतियों का समान समारों ये रहने वाला है जो उनके उनके नायर्टिंचैनि अब्यारतियों को समानिच करते हुए नजर आएंगे जी चले बहुत शुक्रियों अभी मार्शा जोने के लिए तमाम जानकारी देने के लिए तो देखिए अब्यारतियों का समारों आज जोना ही थोड़े दिर में कारकरम शुरू होगा जहां पर हर्याना की मुखी मंत्री नायव सिंसे नहीं पहुंचेंगे और अभ्यारतियों का समान किया जाएगा